अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सो गाइस, आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप लोग HBL का ऑनलाइन अकाउंट कैसे बना सकते हैं। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग business with Ali के ऊपर पहली दफ़ा आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप लोग गूगल पे जाके HBL कर सकते हैं। तो पहले वाला लिंक इसको आप ओपन कर लेंगे और उसके बाद ये आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली आप लोगों ने अप्लाई नाउ इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा। उसके बाद बाय क्लिकिंग इसके ऊपर क्लिक करके सबमिट पे करेंगे और उसके बाद आपसे दो चीज़ें पूछ रहा है कि आप अपने लिए अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या फिर अपने बिहाफ पे किसी और का, किसी छोटे का। तो अगर वो है तो वो बता दीजिएगा, लेकिन मैं अपने लिए कर रहा हूँ तो नेक्स्ट पे करूँगा क्लिक, इस पे क्लिक करके। और यहाँ पे आपको लोकेशन की जो एक्सेस है वो अनेबल करनी है, तो वो आप लोगों ने लाजमी कर देनी है। यहाँ पे जाके आप लोग चेक भी कर सकते हैं। ये देखिए मैंने लोकेशन की परमिशन इसको दी हुई है। तो उसके बाद यहाँ पे इस पे क्लिक करके सबमिट पे करेंगे, दोबारा आ जाएंगे और ये हमारा जो अकाउंट है इसके फॉर्म जो है वो ओपन कर दिया जाएगा। तो ये हमारे पास आ चुका है। अब हमें हमें दो चीज़ें पूछ रहे हैं हमसे कि आप रेगुलर अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या इस्लामिक। अगर आप इस्लामिक करना चाहते हैं तो ये भी ऑप्शन आपको दिया जाता है। तो मैं रेगुलर पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको पूछा जा रहा है कि सेविंग करना चाहते हैं या करंट, तो मैं करंट अकाउंट ओपन करना चाहता हूँ। उसके बाद ये आपसे पांच चीज़ें आप पूछ रहा है, salary, self, landlord, housewife, student, freelancer. जिस भी पर्पज़ के लिए आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो वो आप लोगों ने यहाँ पे बताना है। फॉर एग्जांपल सैलरीड है तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो पूछ बता रहा है आपको ID document, proof of income, supporting documents, not order order, उसके बाद एम्प्लॉय डिटेल्स, उसके बाद digital self declaration form, proof of address, ज़कात डिक्लेरेशन फॉर्म। तो ये सिर्फ सेविंग अकाउंट के लिए है। इसी तरह हम जो अकाउंट ओपन करने जा रहे हैं वो फ्रीलांसर अकाउंट है, तो इसकी डॉक्यूमेंट के अंदर आईडी डॉक्यूमेंट है और उसके बाद प्रूफ ऑफ एड्रेस है। लेकिन वो भी उस वक्त है कि आपका जो कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस है, यानी कि आपका वो एड्रेस जो कि जो आईडी कार्ड पे है वो सेम नहीं है, वो जहाँ पे आप रह रहे हैं वो चेंज है, तो उसके लिए आपको कोई प्रूफ देना होगा। आप बिजली का बिल दे सकते हैं, कोई भी प्रूफ दे सकते हैं जिससे ये प्रूफ हो सके कि आपका जो एड्रेस है वो आईडी कार्ड वाला नहीं है बल्कि कोई चेंज है। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और उसके बाद now choose the type of account you would like to open. तो कौन सा अकाउंट आप ओपन करना चाहते हैं। दो ऑप्शन है यहाँ पे, फ्रीलांसर डिजिटल अकाउंट है, freelancer FCY digital account है। अब दोनों में क्या फ़र्क है यहाँ पे वो बता रहे हैं। Account specifically develop to facilitate freelancer in Pakistan to directly receive fund into their account digitally, swiftly and digital payments यानी कि होती हैं, तो वो आप लेना चाहते हैं तो वो इससे ले सकते हैं। अगर आप foreign currency account design for, यहाँ पे ये जो अकाउंट होगा ये फॉरेन करेंसी अकाउंट होगा, तो जो आपकी पेमेंट आएंगी वो फ्रंट यानी कि फॉरेन करेंसी के अंदर आपकी पेमेंट जब इस अकाउंट के अंदर आएंगे। तो मेरा ये कोई सही नहीं है, तो मैं यहाँ पर डिजिटल वाले पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे आपको अपने सिटी की जो भी BRANCH है उसको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं जनाब BRANCH के ऊपर, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। BRANCH सेलेक्ट कर लेंगे जिस BRANCH पे आप लोग ओपन करना चाहते हैं और उसके बाद यहाँ पे आप लोग जो है वो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो अब हम सेकंड स्टेप पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ईमेल एड्रेस देना है, तो आप लोग कोई सा भी ईमेल एड्रेस देंगे। उसके बाद आप लोगों ने अपना सी, सॉरी अपना सी एन आई सी नंबर लिखना है। Please enter mobile number register against your C N I C, यानी कि वो मोबाइल नंबर लिखना है जो कि आपके सी एन आई सी पे और आपके नाम पे रजिस्टर्ड हो। तो ये दोनों चीज़ें मैं इंटर करके सबमिट पे क्लिक करता हूँ। तो सबमिट पे क्लिक करते हैं जी। उसके बाद enter the one time passcode that you have received on your email address. तो आपके ईमेल एड्रेस पे एक कोड जाएगा, वो आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो ये हमारे पास कोड आ चुका है, इसको कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे और उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे ये कॉपी पेस्ट नहीं हो रहा, तो हमें इसे मैनुअली ही डालना पड़ेगा। तो वेरीफाई पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जी enter your C N I C number. तो यहाँ पे आपको अपना सी एन आई सी नंबर लिखना है और उसके बाद आप लोगों ने अपनी सी एन आई सी की इशू डेट लिखनी है। तो यहाँ पे ये दोनों चीज़ें हम कर लेते हैं जी। उसके बाद आपको अपनी आईडी कार्ड की फ्रंट और बैक साइड की पिक्स को अपलोड करना है। मेक श्योर आप जो भी फ़ोटोज़ को अपलोड करें वो अच्छी क्वालिटी की हो, कोई भी चीज़ जो है वो ब्लरी में नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम दोनों चीज़ों को अपलोड करते हैं जी। पिक्चर्स को अपलोड करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब हम गए स्टेप नंबर थ्री पे आ गए हैं पर्सनल इंफॉर्मेशन के अंदर। जब स्टेप टू पे आप लोग नेक्स्ट करेंगे, अपनी आईडी कार्ड्स की पिक्चर को अपलोड करेंगे, तो अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ होगा तो यहाँ से ये स्टेप आपके पास नहीं आएगा। वो आपको पहले ही बता दें कि आपके पास अकाउंट बना हुआ है, आप आगे नहीं जा सकते हैं। उसके अलावा अगर आपका नंबर आपके जो आईडी कार्ड नंबर दिया उस पर रजिस्टर्ड नहीं होगा तो फिर भी आप नेक्स्ट नहीं जा सकेंगे। तो मेक श्योर कि आप जो नंबर ऐड करें वो आपके नाम पर रजिस्टर्ड हो और आपका पहले HBL के अंदर कोई अकाउंट ना हो। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी होती है, जैसे कि आपके फुल नेम आ जाता है, उसके बाद आपका जो है जेंडर आ जाता है, उसके बाद फादर हस्बैंड नेम, आपकी मदर का नाम, उसके बाद सिटी ऑफ बर्थ क्या है आपका, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी, और उसके बाद आप अगर आपके पास कोई ड्यूल नेशनैलिटी है, यानी कि आपके पास किसी और कंट्री की नेशनैलिटी है, तो वो आपको बताना होता है। तो ये सारी चीज़ें फिल आउट करके नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप हमारे पास आ चुका है जी नंबर फोर का एडिशनल इंफॉर्मेशन। एडिशनल इंफॉर्मेशन में आप लोगों ने प्रोफेशन बताना है कि आपका कौन सा प्रोफेशन है। तो आप लोग फ्रीलांसर, डेफिनेटली अगर हम फ्रीलांसर का अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो हम फ्रीलांसर अकाउंट होंगे। उसके बाद सेलेक्ट your main industry, आपकी मेन इंडस्ट्री कौन सी है, कहाँ पे आप कर रहे हैं, तो वो आप लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट कर देना। सर्विस सेक्टर में सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे।
आप जो भी जिस सेक्टर में काम कर रहे हैं आप लोगों ने वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद आता है select your field of work, आपकी फील्ड कौन सी है जनाब जिस पे आप काम कर रहे हैं, तो वो आप लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं जी printer and publishing business select कर लेता हूँ। उसके बाद what will be the purpose of this account, saving business, तो जो भी आप लोग करना चाहें वो सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं बिजनेस पे कर देता हूँ। उसके बाद पूछ रहे हैं कि ये अकाउंट कौन चलाएगा, तो मैं कहता हूँ सेल्फ है। अगर कोई अदर होगा तो फिर आ, मुझे यहाँ पे बताना होगा, लेकिन अगर सेल्फ पे होगा तो यहाँ पे देखिए you can not open H B L digital account on behalf of someone else, तो आप सिर्फ सेल्फ पे कर सकते हैं। उसके बाद I hereby confirm that I, मतलब ये अकाउंट मेरा ही होगा। उसके बाद अगर आप किसी और मुल्क के टैक्स पेयर हैं तो वो आप लोगों ने बताना है। मैं कहता हूँ नहीं जी, मैं किसी और मुल्क का नहीं हूँ। तो ये करने के बाद नेक्स्ट पे करेंगे क्लिक। के बाद जी आ जाता है अकाउंट इन्फॉर्मेशन का, what would you like to nominate as your next of kin. तो आप लोगों ने अपना फुल नेम देना है कि आप किसको uh, यहाँ पे नॉमिनेट करना चाहते हैं अपने अकाउंट के बिहाफ पे, तो वो आप लोगों ने यहाँ पे लिखना है। उसके बाद अगर आपको डेबिट कार्ड चाहिए तो वो आप लोगों ने यहाँ पे बताना है। उसके बाद would you like to receive e statement, तो वो आप लोगों ने यहाँ पे बताना है। और do you want to activate S M S alert, वो भी आप लोग बता सकते हैं। तो यहाँ पे फ़िलहाल फिल फिल आउट करते हैं ताकि पता चलता जाए हमें। तो यहाँ पे पहले पूछते हैं do you want a debit card, हम कहते हैं बिल्कुल चाहिए हमें, अगर चाहिए तो ठीक है फिर, लेकिन अभी के लिए मुझे नहीं चाहिए। तो जब यस पे करेंगे तो यहाँ पे एड्रेस और सिटी आ जाएगा, वो आप लोगों ने कंफर्म करने के बाद यहाँ पे उनको बता देना। तो मैं नो पे कर रहा हूँ फिल वक्त। अगर आपको ई स्टेटमेंट चाहिए तो आप यस पे कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे वो जो आपको डेली चाहिए, मंथली चाहिए, वो आप लोगों ने बताना है, तो वो भी कर देंगे, लेकिन हमें ये भी नहीं चाहिए है। तो उसके बाद आपको एसएमएस अलर्ट चाहिए तो वो आप लोगों ने बताना है, तो मैं यस पे क्लिक कर देता हूँ। Do you want to activate mobile and internet banking, अगर आप लोग इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करना चाहते हैं, यानी कि आप लोग HBL की मोबाइल ऐप को भी इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आपको यस करना होगा। और उसके बाद चेंज माई अप्लाई, तो ये सब करने के बाद आप लोगों ने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो लास्ट पे हमारे आ जाता है जी अपलोड डॉक्यूमेंट का। अब इसमें क्या था, वही ऑलमोस्ट there. तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, प्रूफ ऑफ एड्रेस है, आपको अपने एड्रेस का एक प्रूफ देना होगा, लाइव पिक्चर आप लोगों ने यहाँ पे देनी है और उसको आप लोगों ने सबमिट कर देना है। तो यहाँ पे हम एक लाइव पिक्चर को कैप्चर कर लेते हैं जी। उसके बाद आपको प्रूफ ऑफ एड्रेस देना है यहाँ पे, और ये दोनों चीज़ें करने के बाद आप लोगों ने सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपके पास टर्म्स एंड कंडीशन आ जाएंगी। तो यहाँ पे ये रीलोड नहीं हो रहा है, लेकिन हम इसको छोड़ देते हैं। यहाँ पे नीचे आप लोगों ने सबमिट पे क्लिक कर देना है, तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगी। अब याद रखिए, अगर आप लोगों ने जो है वो यहाँ पे देखते हैं कंग्रेचुलेशन your account, जो ट्रैकिंग आईडी भी हमारे पास आ चुकी है, एप्लीकेंट नेम भी आ चुका है, तो that's mean कि हमारी जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो चुकी है। अब यहाँ पे एक बात याद रखिए, एक तो मेक श्योर कर लें कि आपका पहले अकाउंट ना बना हुआ HBL के अंदर, तभी ये आप प्रोसेस कर सकते हैं।
और हर अकाउंट की एक डिफरेंट सूरत हाल होती है कि उस अकाउंट को ओपन करते हुए आप लोगों को मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं और मुख्तलिफ चीज़ों को आप लोगों ने सबमिट करवाना होता है। तो ये सब करने के बाद आप लोग जो वो अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और इसके अलावा जो आप लोगों ने अपना जो रेजिडेंस का प्रूफ देना होता है अपने एड्रेस का, एक तो जो आप लोगों ने एड्रेस सबमिट करना है वो आप लोग जो है वो अपना घर का जो बिल होगा वहाँ पे एड्रेस सबमिट होता है, आप लोग वो इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी घर का वो डॉक्यूमेंट्स है, कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जिसमें आपका वो एड्रेस जो कि आपके आईडी कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है वो आप लोग सबमिट कर सकते हैं। तो इतना सा ही काम है। इसके बाद जो है वो आपकी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट कर दी जाएगी। अगर इसके रिलेटेड आपको कोई और क्वेश्चन कुछ भी पूछना है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया।